हाई आल, वेलकम बैक को एनदर वीडियो, बहुत टाइम से मैंने कोई व्लोग डाला नहीं था, मोटिवेशन ही नहीं आ रही थी यार व्लोग डालने की और मैं काफी बीजी भी था, तो आज मैं निकला था बाहर कुछ भूमने के लिए तो मैंने सोचा आप लोगों को भी ल यह है गाईज, जो आलनेरू प्लेनेटोरियम अंदर से इसा कुछ दिखता है, अंदर कुछ शो है मैंने अभी पता किया है लेकिन वो अभी तू थर्टी पे कंड़ा लेंगुज में है, तो वो तो मैं नहीं दिखा पाऊंगा, बट बाहर भी यह प्लैनेट्स का कुछ बन पाई रमो आओ काफी कुछ बना हुआ साइन्स से रिलेटेड काफी काफी कुछक शुड़ा वोकाइब वो बना हुआने लंटेगें पिता कीो काफी कुछक कंडु़ा वोकाइब। कि यह कुछ सम्राट यंपर यहां लिखा हुआ है यह अप्टिक ट्री है यह अप्टिक ट्रीजम गाइस प्रिजम के उपर दिखा रखा है कैसे कलर से रिफलेक्ट हो रहे हैं यह है यह है यह है यह गाइस विंड मिल अप्टिक आप अप्टिक टॉलेक्व यह अप्टिक लायो झाल कि अधिये देखो यह depth perception के ओपर बना हुआ है मैं आपको दिखाता हूँ अभी यह क्या बना हुआ है अगर हम इसको side से देखें तो यह कुछ ऐसा है लेकिन अगर हम इसको सामने से जाके देखें तो अभी देखना आप यह देखो यह Einstein है यह है guys कुछ big dipper बना हुआ है यहां पर कुछ stars से related यह देखें अभी यह देखें यह कुछ पुली का बना हुआ है guys पुली से weight balance किया हुआ है यह पेंडूलम्स है यह है guys galileo's inclined plane नीचे एक ball है जैसा कि आप देख रहे हैं इस liver को भूमाएंगे तो ball ऊपर आएगी और उसके बाद यहां से उदर जाएगी और वापिस इधर ही आजाएगी यह बाल नीचे वापिस आज़ेगी नेक्स्ट आइटम है कुछ यह vortex sounds इसको लिवर को गुमाएंगे तो हलकी हलकी sound आ रही है काफी कुछ है guys यहाँ पर यह भी है कुछ rolling discs मैंने यह दिस्क उधर से उठा के इधर लगा दी है यह वाली सॉलिड डिस्क है या फिर आई यह बाली होलो है क्योंकि यह मुझे लाइट लगी और वह काफी भारी थी तो शायद यह सॉलिड है और यह होलो है तो मैं यह लिवर उठाऊंगा तो जो सॉलिड होगी शायद वह पहले पोचेगी एक बर करके देखते हैं लिवर भी बहुत भारी है है गाइज न्यूटन की कलर प्लेट कलर उड़ गया है इसके सारे आइटिंग बहुत पुराना इसलिए इस लिवर को घुमाऊंगा तो कलर्स आएंगे कि यह है कुछ 3D पेंडूलम कि यहां से देख सकते हैं कि यह कुछ ट्रांसमीशन आफ मोशन का मॉडल यह लास्ट है शायद मॉडल गाइज विस्परिंग डिश इस पैसे लिखा हुआ है कि कि मेक अफीबल साउंड शायद कुछ विस्पर करेंगे तो साउंड वापिस आईगी यहां पर खड़े होके तो यही था गाइज ज्वालल नेरू प्लैनेटोरियम अंदर तो मैं नहीं जा पाया जहां पर कुछ चो होता है क्योंकि वह भी कनड़ा लेंगुज में चल रहा था बट बहार ही ऐसा था काफी सारे साइंस के मॉडल्स थे अच्छा था आपको टाइम पास करना है तो आप काफी अच्छे चीजे देखेंगे यहाँ पर आ सकते हो आप यहाँ पर देखने के लिए यह एमजी रोड के पास पड़ता है ज्वालल नेरू प्लैनेटोरियम बैंगलोर में तो यही था ज्वालल नेरू प्लैनेटोरियम अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो आपको पता है आपको क्या करना है चैनल को सब्सक्राइब करो इस वीडियो को लाइक करो और शेयर करो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो म झाल झाल